हेलो व्यूअर्स एंड स्टूडेंट्स, आपका आज की नई क्लास नई वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। एक और नई और इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आपके सामने प्रस्तुत हुआ हूँ मैं सेकंड ईयर की प्रैक्टिकल भूगोल से रिगार्डिंग। मैंने तीन चार वीडियो डाल रखी पहले, उसके आगे का कुछ पार्ट है, ये शॉर्ट है वीडियो, थोड़ा जल्दी समाप्त करेंगे। बार बार मैं बहुत दिनों बाद आपसे मिल पा रहा हूँ, थोड़ी कंडीशन ऐसी है, बिजी है लाइफ, क्या कर सकते हैं। चलो <clears throat> फटाफट बिना बातें करते हुए सीधे टॉपिक पर आते हैं। दो तीन मैंने आपको प्रक्षेप बता दिए थे, सेकेंड ईयर में मेनली प्रक्षेप चलते हैं और जो केंद्रीय प्रवृत्ति के माप चलते हैं, मीन मीडियन मोड। अगर आप चाहते हैं कि सर आप मीन मीडियन मोड पर भी, यानी कि समांतर माध्यम माध्यिका और बहुलक पर भी वीडियो बनाइए, उसके सवाल करवा दीजिए, क्योंकि रिटर्न एग्जाम में आपके प्रैक्टिकल के दो क्वेश्चन उसमें से पक्के आते हैं और दो एक क्वेश्चन दस नंबर का होता है। तो अगर आप सेकेंड ईयर में हैं और आप चाहते हैं कि सर मीन मीडियन मोड पर भी कोई वीडियो ला दीजिए, तो आप एक बार कमेंट कर देना इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में, ताकि मैं उसको देख लूँ कि कितने बच्चे चाहते हैं कि इस पर वीडियो चाहिए। और भी जो चैप्टर पर आप वीडियो चाहते हैं जिसके कमेंट सबसे ज़्यादा आएंगे उसकी वीडियो मैं बना दूंगा, ठीक है। टाइम निकाल करके, टाइम तो है नहीं, निकाल लेंगे आपके लिए, ठीक है। तो सीधे शुरू करते हैं। नया क्या है आपका, बहुशंकु प्रक्षेप, ठीक है ना, बहुशंकु प्रक्षेप। अगला प्रक्षेप है ये, सीधा से मैंने पूरा सवाल लिखा नहीं, सीधे उतार दिया। हाँ, बहुशंकु प्रक्षेप की रचना कीजिए जिसका आरएफ कितना है, एक अनुपात एक सौ पच्चीस पीछे छह जीरो, एक करोड़ पच्चीस लाख, ठीक है। प्रक्षेप अंतराल कितने डिग्री रखना, पंद्रह डिग्री। विस्तार कहाँ से कहाँ तक बताना है, तीस डिग्री उत्तर से पिचहत्तर डिग्री उत्तरी अक्षांश। और देशांतर कितना बताना है, जीरो डिग्री से एक सौ अस्सी डिग्री। इससे पहले वाले प्रक्षेप जो आपने पढ़े होंगे वो केंद्रीय ध्रुवीय का मध्य प्रक्षेप, यानी कि ध्रुवों के पढ़े होंगे, केंद्र यानी ऊपर से। अब आपको क्या है कि नीचे से होते हुए बताने प्रक्षेप पूरे, तो उसमें अक्षांश भी चाहिए और देशांतर भी चाहिए। तो अक्षांश कितना बताना आपको, तीस डिग्री उत्तर से पिचहत्तर डिग्री उत्तर। जैसे अगर मैं ये वृत्त बनाऊं, यानी कि अपना पृथ्वी है, अब इसमें कहीं ना कहीं तीस डिग्री अक्षांश आएगी और तीस के बाद यहाँ पर कहीं ना कहीं ऊपर पिचहत्तर डिग्री अक्षांश आएगी। अब यहाँ पर कहीं ना कहीं से जीरो डिग्री शुरू हो रही होगी, मान लीजिए जीरो डिग्री है, ये कहीं ना कहीं जाकर के इसके जस्ट पीछे वाली रेखा कौन सी होगी, एक सौ अस्सी डिग्री। तो ये पूरा जो जाल बनेगा वही क्या होगा आपका, ये प्रक्षेप होगा, ठीक है ना। इस चीज को ध्यान रखना, बनाना कहाँ का प्रक्षेप है आपको वो पता होना चाहिए। तो विस्तार तीस डिग्री उत्तर से पिचहत्तर डिग्री उत्तरी अक्षांश बतानी है और देशांतर कितने बतानी है, जीरो डिग्री से एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक है। अब सवाल कैसे करते हैं ये आपको पता ही है, आर की वैल्यू निकालना आपको पता है, पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास अपॉन निरूपक भिन्न का हर। तो पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास कितना है, छह करोड़ चालीस लाख, ठीक है, छह करोड़ चालीस लाख। और अपनों को निरूपक भिन्न का हर कितना दिया, अंश तो एक है और हर कितना है, एक सौ पच्चीस पीछे छह जीरो, एक करोड़ पच्चीस लाख। इसको जब आप काटोगे तो ये छह जीरो से तो छह जीरो कट गए, इसमें जब इसका भाग दोगे तो पांच पॉइंट एक दो सेंटीमीटर आपका आंसर आएगा, ठीक है।
आप काट के देख लेना, 125 में 640 में 125 का भाग दोगे तो 5.12 आएगा, ठीक है। तो अब आपको इसके आगे की पता ही पिक्चर क्या होना है, ठीक है। इनको नहीं पता, पहली बार वीडियो देख रहे हो तो मेरे पहले वाले तीन वीडियो देख लेना तो अच्छे से समझ आ जाएगा। आर की वैल्यू कितनी आ गई, 5.12, यानी कि 5.1 सेंटीमीटर की। अब क्या करना आपको, एक सरल सीधी रेखा खींचनी है, ठीक है। कितने सेंटीमीटर रेखा खींची, 5.1 सेंटीमीटर। क्यों खींची, आर की वैल्यू हमारी यही आई। यहाँ पर 6 आती, 10 आती, 12 आती, तो उतने सेंटीमीटर क्या करते अपन, रेखा खींचते, ठीक है। ये कर दिया। अब यहाँ पर क्या रखना आपको, चांदा रखना है। क्या रखना है, चांदा। इस वाले, ये देखो मैं ए और बी लिख देता हूँ, तो ए बिंदु पर आपको चांदा रखना है इसी तरह से, और यहाँ पर कहीं ना कहीं 90 डिग्री आएगा, तो एक सरल सीधी रेखा 90 डिग्री आपको एक लंबी सी बिना नाप की खींच देनी है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर प्रकार रखना है, यहाँ से प्रकार कहाँ तक खोलोगे, बी बिंदु तक, और वृत्त का चतुर्थांश बना दोगे। क्या बना दोगे, वृत्त का चतुर्थांश। अब क्या होता है वृत्त का चतुर्थांश, ये तो पूर्ण सर्कल, ये हाफ सर्कल, अर्धवृत्त, और ये वृत्त का चतुर्थांश। ये वाला जो भाग होगा ये क्या कहलाएगा, वृत्त का चतुर्थांश, यानी चौथा हिस्सा, क्वार्टर, ठीक है ना, ये क्वार्टर कहलाता है। तो कैसे किया, पहले कितने सेंटीमीटर रेखा खींची, 5.1 सेंटीमीटर की, फिर ए बिंदु पर चांदा रखा और 90 डिग्री का बिना नाप का एक एंगल खींच दिया ऊपर तक, ठीक है। फिर क्या किया, ए से बी तक प्रकार खोला और एक वृत्त का चतुर्थांश बना दिया। यहाँ तक किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब आप एक चीज ध्यान दो, यहाँ पर कितने डिग्री है, 30 डिग्री, और यहाँ पर कितनी डिग्री, 75 डिग्री। मैं इसको धीरे से यहाँ पर लिख रहा हूँ, 30 से 75 दर्शाना है। हर के बीच में गैप कितने डिग्री का लेना है, 15 डिग्री, यानी कि शुरू कहाँ से होगा, 30 से, फिर कहाँ जाएगा 45, फिर कहाँ जाएगा 60, फिर कहाँ जाएगा 75, ठीक है। तो कितनी रेखाएं खींचेंगे, 1 2 3 4, कितनी खींचेंगे, 30 45 60 75, तो कितनी रेखाएं आएंगी यहाँ पर, 4। इसी तरह अपन जब देखते हैं कि देशांतर कितने बताने हैं, 0 से 180। अब 0 से 180 करने पर कितनी रेखाएं खींचनी है आपको वो भी ध्यान होना चाहिए। तो देखें 0 15 30 45 60 75 90 105 120 135 150 165 और 180, ठीक है। तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13, कितनी रेखाएं खींचेंगे अपन, 13 रेखाएं, ठीक है। ये गणित ध्यान रखना, ये अभी आगे कैसे काम आएगी बताता हूं मैं आपको, ठीक है। तो टोटल अक्षांश कितने कितने, 4, टोटल देशांतर कितने कितने, 13। तो अभी अपन को अक्षांश से काम है, कितना डिग्री विस्तार बताना, 30 डिग्री से 75 डिग्री। अब यहां पर क्या रखेंगे अपन, चांदा, ए बिंदु पर चांदा, ये चांदा होता है, ठीक है। इसका जीरो बिंदु यहाँ से यहाँ, ये मान लो इसका ए बिंदु है तो अपना ए बिंदु है। अब यहाँ पर दस, जीरो, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ, फिर एक सौ दस, एक सौ बीस, एक सौ तीस, एक सौ चालीस, एक सौ पचास, एक सौ साठ, एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी। तो ये बीच वाला एंगल तो हमेशा होता है नाइन्टी डिग्री का, इसके इधर से होते हैं जीरो से नब्बे और इधर होते हैं नब्बे से एक सौ अस्सी। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं तीस आएगा, फिर तीस के बाद कितना चाहिए अपनों को, आ, ये रहा पैंतालीस, तो चालीस और पचास के बीच में कौन सा होगा, पैंतालीस। तो ऐसे ऐसे करके ये तीस का एंगल पैंतालीस, देखो ये तीस, ये पैंतालीस, ये साठ, ये पिचहत्तर, ठीक है। और ये फिर आगे वाला तो कौन सा हो जाएगा नब्बे, पंद्रह पंद्रह का अंतराल लेंगे तो पहला मैंने कितने डिग्री का लिया है, तीस डिग्री का। क्यों लिया है, क्योंकि तीस से स्टार्ट करना है। ये हो गया तीस, ये हो गया पैंतालीस, ये हो गया साठ, ये हो गया पिचहत्तर। तो तीस से पिचहत्तर का अपना विस्तार हो गया कंप्लीट। अगर यहाँ पर दस से नब्बे देता तो दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, पंद्रह पंद्रह के गैप से देता पिचहत्तर तो पंद्रह, तीस, पैंतालीस, साठ, पिचहत्तर। अभी तीस से पिचहत्तर दिया तो तीस, पैंतालीस, साठ, पिचहत्तर। कितनी रेखाएं हो गई, चार, चारों रेखाएं आ गई। वेरी गुड। आगे समझे, अब इसमें करना क्या आपको, ध्यान दो, ये आ गया आपका। अब इसके बाद आपको ये करना है कि जो ये बिंदु आए हैं, ये बिंदु, ये बिंदु, ये बिंदु और ये बिंदु, इस पर रखना है आपको डी, यानी कि चांदा। क्या रखना है, D, P Q R S. देखो ये वही चांदा है अपना, वो चांदे का ये बीच वाला बिंदु है ए बिंदु, ये 90 डिग्री का एंगल है। इस ए बिंदु को आपको रखना है पी बिंदु पर, कुछ इस तरह से तिरछा। तो यहाँ कहीं ना कहीं 90 डिग्री आएगा, वो सीधा एंगल लेकर के आपको किससे मिला देना है, इस वाली रेखा से, जो आपने ए एल एक रेखा खींच रखी है सीधी बिना नाप की, उस पर फिर अपने वृत्त का चतुर्थांश काटा था। तो ऐसे पी बिंदु पर रखना है ए बिंदु को, यानी कि बीच वाले बिंदु को, और इस तरह तिरछा रखोगे तो कहीं ना कहीं 90 डिग्री का एंगल बनेगा, उसको लेते हुए कहां तक मिला देंगे सीधे अपन इस ए एल रेखा से। इसी तरह हर किसी रेखा पर आपको करना है, क्यू पर रखना है इस ए बिंदु को इस तरह से तिरछा, फिर कहीं ना कहीं 90 डिग्री का एंगल मिलेगा, फिर एक सीधी रेखा मिला देनी, फिर आर पर रखना है, फिर एक सीधी रेखा मिला देनी, और फिर एस पर रखना है, फिर एक सीधी रेखा। यानी कि जो ये पी क्यू आर एस इन सब पर 90 90 डिग्री के आपको एंगल लेने हैं, और वो 90 90 एंगल के किस रेखा तक जाएंगे, सीधे इस ए एल रेखा तक, ऐसे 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 ऐसे। ये सब कितने डिग्री के हैं, 90 90 90 डिग्री के एंगल है, ठीक है। ये चीज ध्यान रखना, पी पर भी 90, क्यू पर भी 90, एस पर भी 90। ये सबके 90 डिग्री एंगल लेते हुए अपन ने कहां तक मिलाया है, इस ए एल रेखा तक। कर दिया ये काम, यहां तक हो गया। अब क्या करना है, आपको प्रकार लेना है और पी से क्यू तक खोलना है। देखो कहां से कहां तक खोल रहा हूं, पी से क्यू तक। यहां से रखा मैंने प्रकार और कहां तक खोला, क्यू तक। अब इसमें कितने डिग्री का डाटा है, 15 डिग्री का डाटा है। इसको रखा मैंने ए बिंदु पर और वापिस एक वृत्त का चतुर्थांश बना दिया ऐसे करके। कहां से लिया डाटा, पी से क्यू तक। अब पी से क्यू लूं या क्यू से आर लूं या आर से एस लूं, सब में कितने डिग्री का डाटा आएगा आपका, 15 डिग्री का डाटा ही आना है। ऐसे ले लिया और रखा कहाँ, ए बिंदु पर, और वृत्त का चतुर्थांश एक और बना दिया। अब जो ये बिंदु आ रहे हैं वहां पर आपको एक सीधी रेखा बना देनी है, इनको मिलाते हुए। कौन सी रेखा पर, पी पर, क्यू पर, आर पर, एस पर। मिला किस रेखा से रहे, ए एल रेखा से। सीधी समानांतर रेखा है, डॉटेड लाइन में मिला देना। अभी मैं डॉट करता तो आपको दिखती नहीं, इसलिए मैंने आपको क्लियर कट लिखी है। यह बन गया आपका ब्लूप्रिंट। क्या बना है, ब्लूप्रिंट। देखो ये चीज मैं वहां ऊपर लिख रहा हूं ताकि इधर अभी आपका प्रक्षेप बन जाए। 30 से 75 में कितनी बतानी है आपको, 4। 0 से 80 में कितनी बतानी है आपको, 13। बस ये चीज याद रखना। कुछ चीजें एक बार में समझ नहीं आती है, जो बिगनर हैं, जो पहली बार पढ़ रहे हैं ज्योग्राफी, उनको थोड़ी दिक्कत होगी, तो एक बार वीडियो पॉज करके वापस से स्टार्ट कर लेना ताकि ये चीज आपको पूरी समझ आ जाए। एक से, पाँच तीस सेकंड में मैं आपको ब्रीफ में वापस समझा रहा हूँ, फटाफट से रिविजन करो। सबसे पहले क्या क्या, 5.12 आया आपका आर, तो 5.1 सेंटीमीटर की रेखा खींची ए बी लाइन। फिर ए पर मैंने चांदा रखा और 90 डिग्री का एक एंगल लिया और बिना नाप की एक सीधी सरल लंबी रेखा खींच दी, ठीक है। फिर ए से बी तक प्रकार खोला, वृत्त का चतुर्थांश बना दिया। फिर मैंने ए पर चांदा रखा, 30 डिग्री का एंगल पर क्लिक किया, 45 पर क्लिक किया, साइड पर क्लिक किया, 75 पर क्लिक किया। तो 30 से 75 क्यों लिया, क्योंकि ये सवाल हमें 30 से 75 पूछ रहा है। फिर उस रेखा को कहां तक मिला दिया, इस बी डी रेखा तक, बी डी रेखा तक, यानी वृत्त के चतुर्थांश तक मिला दिया। फिर क्या किया, जो रेखाएं आई पी क्यू आर एस, इन पर 90 90 डिग्री का एंगल लेते हुए ए एल रेखा से सीधे मिला दिया। फिर पी से क्यू या क्यू से आर तो हमने एक डाटा लिया किसके द्वारा, प्रकार के द्वारा, और एक और वृत्त का चतुर्थांश बना दिया ए बिंदु पर रख करके। फिर जो बिंदु यहाँ पर टच हो रहे हैं उनसे लेते हुए ए एल रेखा पर सीधी सीधी मिला दी। ये बन गया आपका ब्लूप्रिंट। अब बनेगा प्रक्षेप, कैसे बनेगा वो ध्यान दो ना। वीडियो थोड़ी फास्ट लगे तो स्लो कर लेना, क्योंकि मुझे कहीं और भी जाना है, इसलिए थोड़ा फास्ट पढ़ा रहा हूँ आपको। चलो, ये मैंने क्या किया, सबसे पहले बिना नाप की एक सरल सीधी लंबवत रेखा खींच दी। इतनी आसानी से, इतनी सरल लैंग्वेज में समझाता हूँ कि आपको समझ आ जाए। फिर भी कोई कठिनाई लगे तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका निराकरण करने की पूरी कोशिश करूंगा। ठीक है, क्या किया, एक सरल सीधी लंबी रेखा, ये ऐसी जगह खींचनी जो आपके पेपर के बीच में हो, सेंटर में, इस तरह से, न कि इधर लेना है न कि इधर लेना, ताकि प्रक्षेप बनाने में दिक्कत न हो। ये चीज की ध्यान रखें।
बीच में एक सरल सीधी रेखा खींच दी। यहाँ पर मैंने कोई एक बिंदु मान लिया, ये पी बिंदु है, ठीक है, कहीं पर भी मान सकते हो, पर ऊपरी साइड में मानना आपको, पी मान लिया। अब करना क्या, ध्यान से सुनो, ये पी है तो इसको मैं लिख देता हूँ पी डैश, ये क्यू है तो इसको लिख देता हूँ क्यू डैश, ये आर है तो इसको लिख देता हूँ आर डैश, ये एस है तो इसको लिख देता हूँ एस डैश, ठीक है। अब मैंने प्रकार लिया, क्या लिया, प्रकार, ठीक है। प्रकार को लिया पी से कहां तक खोला, क्यू तक, अरे सॉरी पी से कहां तक लिया, पी डैश तक। रखा कहां पर है, यहां पर, इस तरह से यूं समझ लो। प्रकार लिया, पी से कहां तक खोला, पी डैश तक, तो उसमें कुछ ना कुछ डाटा आया। अब प्रकार की नोक जहां पर है उसको रखा मैंने पी बिंदु पर, और वो कहीं ना कहीं काटेगी यहां पर ये डाटा, तो माना कि वो यहां पर काटता है। हल्का सा लाइन कर देनी, लाइन कर दी, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब ये करने के बाद जब आपने यहां से यहां तक कर दिया, ये कितने डिग्री को बता रहा है, तीस डिग्री को, तो यहां लिख देंगे तीस डिग्री। अब इसके बताओ मेरे को ऊपर जा रहा है, अक्षांश के नीचे जा रहा है, तीस से नीचे की बात कर रहे हैं वो के तीस, उनतीस, इकतीस, उनतीस, बत्तीस, उनतीस, बाईस, पच्चीस ऐसे बात कर रहे हैं, नहीं वो ऊपर चढ़ रहा है कि ध्रुवों की ओर आ रहा है। क्या आ रहा है, पिस्तालीस, साठ, पिचहत्तर। तो अब इन तीन ही में अंतर कितने डिग्री का है, पंद्रह डिग्री का। तो अपन क्या करेंगे, प्रकार लेंगे और यहां से यहां तक वापिस पी से कहां तक खोलेंगे, क्यू तक। इस पी बिंदु से क्यू बिंदु तक खोलेंगे। फिर एक डाटा आया कितने डिग्री का, पंद्रह डिग्री का। तीस के ऊपर कितनी रेखाएं, एक दो तीन, तो यहाँ पर तीन चाप काटेंगे इस नाप के, यहाँ पर रखा तीस वाले पे और यहाँ पर एक चाप काटा, फिर इस वाले पे रखा, उसी को इससे काटा, फिर इसी पर रखा और यहाँ पर एक काटा, ठीक है। तो एक दो तीन चाप हो गए, ठीक है, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ठीक है। अब ये तीस को बता रहा है तो ये कितने को बताएगी, पैंतालीस को, ये साठ को, ये पिचहत्तर को। तो हमारा अक्षांशीय विस्तार तो कंप्लीट हो गया, तीस डिग्री उत्तर से पिचहत्तर डिग्री उत्तरी अक्षांश, ठीक है। इसके बाद आपको करना है क्या, वो थोड़ा ध्यान से सुनना। प्रकार रखना है यहाँ पर पी बिंदु पर और कहां तक खोलना है, इस तीस वाले तक। प्रकार रखा कहां, पी पर, नोक रखी पी पर और खोला कहां तक, तीस तक। फिर एक वृत्त का अर्धवृत्त बना देना आपको, ठीक है। ये हो गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। अब करना क्या है, इस यहाँ पर ये तो हो गई आपकी एक रेखा कंप्लीट। अब बनानी है क्यू से क्यू डैश यानी कि पैंतालीस डिग्री। तो प्रकार रखेंगे पी पर, सॉरी क्यू पर, और खोलेंगे कहां तक, क्यू बिंदु तक। क्यू से क्यू डैश तक खोलेंगे। कहां से खोल रहा है, क्यू से क्यू डैश तक। तो खोला, प्रकार की नोक रखी मैंने, प्रकार की नोक रखी मैंने 45 डिग्री पर, और इसको इस तरह से खोला कि ये कहीं ना कहीं जाकर के कटे। ये कट गया यहाँ पर ऊपर, ये रखा कहां पर, 45 डिग्री पर, खोला कहां तक है, ऊपर इस रेखा तक। फिर उल्टा करेंगे प्रकार को, नोक आप वहां रखेंगे और कहां तक खोलेंगे, 45 तक। तो कुछ इस प्रकार से वृत्त का अर्धवृत्त बनेगा, ठीक है, ये हो गया। इसी तरह फिर आपको आर पर रखना और आर डैश तक खोलना प्रकार, कहाँ रखना है, आर पर रखना और आर डैश तक खोलना है। <laughs> ये मैं लाइनें इसलिए कर रहा हूँ ताकि आपको समझ पड़े कहाँ से कहाँ प्रकार खुल रहा है। कोई बच्चों को समझ नहीं आती और गलत जगह से प्रकार खोलते कहीं और ले जाते और दिक्कत होती है। चित्र जो पहले बनाया था वही रहेगा, जो फालतू लाइनें मार रहा हूँ वो बना मत देना अपनी शीट पर, सर मारेंगे। आर से कहाँ खोलेंगे, आर डैश तक। अब आर वाला कौन सा है, साइड है, आर वाला साइड, तो साइड पर रखा मैंने और ये कहीं ना कहीं कटेगा। अब जहां से कट रहा है फिर उसको उल्टा कर देंगे प्रकार, नोक वहां पर रखेंगे और खोलेंगे कहाँ तक, इस बिंदु तक, ठीक है। इसको मान लो यहीं पर, ये हुआ। अब लास्ट बचा आपका कौन सा, पिछहत्तर। एस से कहाँ खोलेंगे, एस डैश तक, यहाँ से खोलेंगे यहाँ तक, फिर रखेंगे इस पर, यहाँ पर कोई बिंदु आएगा, फिर उल्टा करेंगे प्रकार और यहाँ से इस तरह से खींच देंगे। बन गया, इतना काम हो गया, ठीक है। अब ध्यान दो, ये करने के बाद आपको देखना है कि कितनी रेखाएं खींचनी है। तेरह, तेरह में से एक ये खुद होगी भाई साहब, तेरह में छह इधर छह इधर, छह छह बारह और एक तेरह हो गए, तेरह देशांतर रेखाएं। एक तो पहले से बना दी अपनों ने माना की वाला, और छह इधर छह इधर, टोटल कितनी हो गई तेरह। अब ध्यान दो कैसे करेंगे, अभी अंदर देशांतर रेखाएं खींचो कैसे, ये तो सब अक्षांश हुई है। अब देशांतर खींचने के लिए इधर ध्यान दो, के एल एम एन, ये के है एल एम एन, ठीक है, ये K dash L dash M dash और एन डैश, ठीक है। इसको जूम करके देख लेना आप, तो आपको दिख जाएगा, वो उस पर यूट्यूब पर आजकल जूम भी हो जाती है पिक्चर, वीडियो देख लेना। अब मुझे बताओ ये के डैश और के कितने डिग्री पर है, तीस डिग्री पर। तो यहाँ रखा प्रकार और कहाँ तक खोला, के से के डैश तक, के से के डैश तक, क्या रखा है प्रकार, और किस डिग्री का ये तीस डिग्री का, कितनी रेखाएं कितनी छह, तो ऐसे प्रकार रखेंगे एक दो तीन चार पाँच छः, सेम यही प्रोसेस इधर भी एक दो तीन चार पाँच छः। डाटा कहाँ से लिया, के से के डैश का है किसका तीस पर, तीस का है तो तीस पर कर देंगे। इसी तरह एल से एल डैश किस पर है, रखा एल से कहाँ तक खोला, एल डैश तक, प्रकार किसका है पैंतालीस का, तो यहाँ पर भी फिर एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, किसका एल से एल डैश हो गया पैंतालीस। अब एम से एम डैश किसका है साठ का, प्रकार रखा एम पर और एम डैश तक खोला, किसका डाटा है साठ का, तो फिर एक दो तीन चार पाँच छः, फिर एक दो तीन चार पाँच छः, फिर लास्ट बचा एन से एन डैश, प्रकार एन पर रखा और एन डैश तक खोला, डाटा किसका है पिचहत्तर का, पिचहत्तर पर फिर इधर कर देंगे कितने एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, इस तरह से कर दिया, कोई दिक्कत नहीं। बस ये हो जाने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, जो ये बिंदु आ रहे हैं उनको सीधे सीधे सरल हाथ से मिला देने है, जो बिंदु जिसका है उससे उसको आपको मिला देना है, कुछ नहीं करना है। आपके सही मिलेंगे, मैंने बिना नाप का बनाया इसलिए थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है डाटा, बाकी लगभग मिल ही जाएगा। जो फिर एक्स्ट्रा डाटा आपको दिख रहा है, जो एक्स्ट्रा लाइनें दिख रही है, उन सभी एक्स्ट्रा लाइनों को लाइनोस हो गया, लाइंस को मिटा देना है। क्या करना है? मिटा देना। किसकी सहायता से? रबर की। आप डस्टर से थोड़ी मिटाओगे, ठीक है, डस्टर की सहायता, रबर की सहायता से मिटा दिया। अब मुझे बताओ ये कितने डिग्री की अक्षांश रेखा है? तीस की, ये पैंतालीस की, ये साठ की, ये पिचहत्तर की। हमारा अक्षांशीय विस्तार हो गया तीस, पैंतालीस, साठ, पिचहत्तर, नब्बे। अब देशांतर विस्तार बताना है, तो माना कि ये जीरो डिग्री है, <clears throat> कौन सी देशांतर, तो जीरो के बाद पंद्रह, फिर ये तीस, पैंतालीस, साठ, पिचहत्तर, नब्बे, ठीक है, ती पंद्रह, तीस, पैंतालीस, साठ, पिचहत्तर, नब्बे, एक सौ पाँच, एक सौ बीस, एक सौ पैंतीस, एक सौ पचास, एक सौ पैंसठ और एक सौ अस्सी। ये हो गए देशांतर, ये हो गए अक्षांश, ये बन गया आपका केंद्रीय <clears throat> बहुशंकुक प्रक्षेप, ठीक है ना, Polyconic Projection, ठीक है ना। इसी तरह बनेगा, ये अक्षांश हो गई, ये देशांतर हो गई। <clears throat> इसमें कोई दिक्कत हो आप कमेंट करके बता देना, तो मैं आपको आपका निराकरण कर दूंगा। कोई दिक्कत हो तो समझा देना, पूछ लेना। ये कैसे किया एक बार आप रिवाइज करोगे। ऐसा करना, अगर आपको नहीं समझ आ रहा तो पहले जैसे मैंने स्टेप एक की, तो पहले वीडियो पुश करो, एक सेंटीमीटर की रेखा की, ये सेंटीमीटर की रेखा की दो, फिर पुश करो नब्बे डिग्री की। ऐसे पुश करते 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 करोगे तो आपको सेम एज it is मुझसे अच्छा आप बना पाओगे, ठीक है। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं इस प्रकार की नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.